थे सोहल और आप देख रहें sports lab तो टीटी वेल्ड कप 1994 के लेकर सभी तेयारियां सुरू कर छुकी हैं बादादे के शेहंआ भारती टिम हो सता है ट्री वर्लकप 24 के लिए वो थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगा है तो क्या होगा टीम अका इसकाइट टीटवब्ड़काप दोचाबिस के लिए और कब और कहां खेला जाएगा टीट्वब्ड़काप दोचाबिस पूरा डीटेल में बात करेंगे लेकिन इस आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारा चैनल जल्द दी सब्सक्राइब करें बात करें लगबग यूए से में ख्यलने वाली है जून में ख्यला जाएगा टीटवणटी वर्ल्ड कप दोच वीस इसके लिए कर सब तीम हिसा लेने वाली है जो कि अब तक कर सबसे तरह टीम पाटिसिपेट करेगी इस वर्ल्ड कप में और ब्यादी कडा मुकाबला होने है जो ग्रूप होगा उसमें पाकिस्तान भी रहने वाला है इसे में इंडिया के लिए चुनावतिया दूगुनी बर जाती वहीं बात करें टीम इंडिया का को लेकर बताती कि टीम इंडिया के स्काइड में कई यंक घ्लाडी को मौका मिल जकता है तो कई सीनियर के ड्लाडी रहने वाले हैं तो सबसे पहले हम बात करें सब्सक्राइब कर बारे में तो बड़ा नहीं कि युद्प तक फीट रहेंगे कब तक अनफीट रहेंगे इसे में रोही सार्मा के साथ ही बीजिस याई आगे बढ़ने वाली है टी ट्वंटी वर्ल्ड कप दोजाद चौबिस के लिए तो वहीं बात करें फाइनल स्कॉाइड का जो कि टीम इंडिया का होगा वर्ल्ड कप दोजाद चौबिस के लिए तो वह कुछ इस परकार से हो सकता है रोही सार्मा बतर कप्तान खिलते हुए नजार आ सकते हैं टी ट्वंटी वर्ल्ड कप दोजाद चौबिस में इसके बाद बिराट कोली फिर शुबमन गिल्ड सूर्य कोमार याद रितुराज गैकवाड इशान किशन यससवी जैसवाल रिंकु सिंग इसके बाद हार्दिक पांडया, रवींदर जडेजा, रभी भिश्णोईज और सिदीप सींग, मुहम्मस समी, मुहम्मस सीराज, जश्पृत भुमरा तो यह हो सकता है टीम इंडिया का फा इनल वर्ल्ड कॉप के लिए इसके अलावा रिंकु सिंग जैसे बड़े खिलाडी को मौका मिल सकता है बेहादी यंग खिलाडी है लेकिन जिस परकार से पर्फॉमंस किया है सभी का दिल जीत लिया है बतादी कमाल के पर्फॉमंस कर रहे है और स्पेसली मीडिल ओडर में जहां प पहली बार रभी विश्णोई भी सामिल हो सकते हैं लेकिन बड़े टूनेमेंट में उतना मौका नहीं मिलता है तो वहीं बात करें हमें इशान किसा नर्ग यसा स्वी जैस्वाल जैसे बड़े कि लाड़ी और कमाल के बल्ले बाजी करते हैं सुपमन के लिए असान नहीं हो तो यहनीर टीम इंडिया के स्प्वाइड के लिक लिए उनी के लिए हमें कमेंड बॉक्स में कमेंड जरूर बताएं तब तक के मिलते हम आपको अगले विडियो में